दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बॉलिवुड की एक और अन्विलिस्ट मूवी के बारे में बताएंगे जिसका नाम है डाइनमाइट और इस मूवी की लीडिंग कास्ट में मौजूद थे अमिताब बच्चन और परान इसके लावा इस फिल्म की कहानी लिखीती इंदर राच अन्थ ने और इस फिल्म को म्यूजिक दिया था राजेश रोशन ने इसके लावा इस फिल्म के डारेक्टर थे टीनू अनन्थ और इस फिल्म के बेडिऊसर थे टोनी जुनेजा तो दोस्तों ये बात है साल 1982 की जब इस फिल्म को अनाउस किया गया था और बात करें इस फिल्म से जुड़े कुछ दिल्चस्प पहलूँ की तो डाइनामाइट फिल्म डारेक्टर टीनू अनन्थ और मेगा स्टार अमिताब बच्चन का सेकंड कुलाबुरेशन होने वाला था जहां कालिया फिल्म की क्रिडिकल और कमर्शल सक्सेस के बाद इस पेर ने अगले ही साल यानी 1982 में इस प्रोजेक्ट को अनाउस किया था और अनाउस्मेंट के बाद इस फिल्म के एक्साइटिंग पोस्टर्स भी रिलीस किये गए थे जिससे ये बात तो साबित हो ही जाती है कि डाइनामाइट फिल्म डारेक्टर टीनू अनन्द का एक पैशनेट प्रोजेक्ट था और इसके इलावा कास्ट कॉम्बिनेशन को भी देखें तो अमिताब बच्चन और प्रान की आइकॉनिक केमेस्ट्री एक बार फिर हमें बिग स्क्रीन पे दिखने वाली थी जहां ये दोनों टेक्निकली साउंड एक्टर्स इस एक्शन धमाका फिल्म में अपनी स्ट्रॉंग स्क्रीन प्रेजन्स के साथ तैयार थे मगर अनफॉर्चोनेटली ये फिल्म अननोन रीजन्स की वज़ा से प्री प्रोडक्शन स्टेश पे ही रोग दी गई थी जिसकी असल वज़ा भी ऑफिशली सामने ही नहीं आई थी और फिर ये पोटेंशल प्रोजेक्ट अल्टीमेटली शेर्फ कर दिया गया था और मेरे उपीनियन के मताबिक डाइनामाइट एक मोस् क्रूशल फिल्म थी जिसे मेकर्स को एनि हाव बनाना ही चाहिए था तो दोस्तों डाइनामाइट मोवी के बारे में आप सब की क्या राय है कि आखिर किस वज़ा के चलते ये एक्स्टारडनेरी मोवी बनते बनते रह गई अपना टेक हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताईएगा